माता दी भक्तजनों, कैसे हैं आप सब? आप सभी पर माता रानी की कृपा बनी रहे। चलिए आज जानते हैं कि जब भगवान श्री कृष्ण ने प्रतिज्ञा ली थी कि वो महाभारत युद्ध में अस्त्र नहीं उठाएंगे, तो फिर उन्होंने अस्त्र भीष्म के ऊपर क्यों उठाया? कैसे भीष्म ने उन्हें हथियार उठाने के लिए मजबूर कर दिया? ये कथा तब की है जब दुर्योधन और अर्जुन दोनों ही श्री कृष्ण से सहायता मांगने के लिए उनके पास पहुंचे थे। युद्ध आरंभ होने वाला था, यह निश्चित हो चुका था कि अब युद्ध को टाला नहीं जा सकता है। तब अर्जुन और दुर्योधन दोनों ही श्री कृष्ण से सहयोग मांगने के लिए पहुंचे। उस समय श्री कृष्ण सो रहे थे, आराम कर रहे थे। अर्जुन उनके पास काफ़ी समय से बैठे हुए थे और उनके पैर के तरफ बैठ करके इंतजार कर रहे थे। अर्जुन दुर्योधन घमंड में गए और वह श्री कृष्ण के सिर के तरफ खड़े हो गए। थोड़ी देर में जब भगवान की आंख खुली तो उन्होंने अर्जुन की तरफ देखा। जब और श्री कृष्ण ने अर्जुन से पूछा कि तुम यहाँ किस लिए आए हो पार्थ, तब दुर्योधन ने कहा कि मैं अर्जुन से पहले से आया हूँ। तब श्री कृष्ण ने कहा कि लेकिन मैंने तो अर्जुन को पहले देखा है। फिर जब दुर्योधन हट करने लगे तब श्री कृष्ण ने कहा कि ठीक है, लेकिन छोटा होने के कारण अर्जुन को मैं ये अधिकार देता हूँ कि पहले वो अपनी बात को रखे। तब अर्जुन ने उनसे कहा कि युद्ध होने वाला है और मैं चाहता हूँ कि आप हमारा सहयोग करें, आप हमारे साथ रहें। तब श्री कृष्ण ने कहा कि हे अर्जुन, हे दुर्योधन, मैं इस युद्ध में कभी भी अस्त्र शस्त्र नहीं उठाऊंगा और एक तरफ मैं हूँ और एक तरफ मेरी नारायणी सेना है, इन दोनों में से तुम जिसे चाहो चुन लो। तब श्री कृष्ण से अर्जुन ने कहा कि हे श्री कृष्ण, मेरे लिए तो आप ही सर्वश्रेष्ठ हैं और सर्वस्व हैं, इसीलिए मैं आपको चुनता हूँ, मुझे आपकी नारायणी सेना से कोई मतलब नहीं है। दुर्योधन काफ़ी खुश हो गए और उन्होंने अपने लिए नारायणी सेना मांग ली। युद्ध प्रारंभ हो गया। इसी समय श्री कृष्ण ने यह प्रतिज्ञा ली थी कि वह युद्ध में अस्त्र शस्त्र नहीं उठाएंगे, लेकिन जब भीष्म को पता चली ये बात, भीष्म यानी कि भीष्म पितामह को जब ये बात पता चली कि श्री कृष्ण ने यह प्रतिज्ञा ली है कि वह युद्ध में अस्त्र शस्त्र नहीं उठाएंगे, तब भीष्म पितामह ने यह प्रतिज्ञा ली कि वह उन श्री कृष्ण से हथियार उठाने के लिए मजबूर कर देंगे और उनसे हथियार उठवा करके ही रहेंगे।
युद्ध प्रारंभ हुआ और जैसे ही अर्जुन ने भीष्म का वध करने के लिए मना कर दिया, तब श्री कृष्ण ने अर्जुन से पूछा कि तुम भीष्म पर बाण नहीं चलाओगे पार्थ? अर्जुन ने कहा, नहीं, मैं उनका वध नहीं कर सकता। तब श्री कृष्ण ने कहा कि ठीक है, फिर मैं उनका वध करूंगा। तब अर्जुन ने उनसे कहा कि फिर आपकी प्रतिज्ञा का क्या होगा? तब श्री कृष्ण ने कहा कि जब सब ओर से धर्म खुद की रक्षा के लिए तुम्हारी ओर आस लगाए बैठा है, तब तुम मोहवश नपुंसक जैसी बातें कर रहे हो। मुझे ही अस्त्र उठाना पड़ेगा। मेरे धर्म की रक्षा के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ अर्जुन। और श्री कृष्ण ने रथ का चक्का उठा लिया और वो भीष्म की तरफ बढ़े। अर्जुन उनके पीछे भागकर उनको रोकने लगे और उनके पैरों में गिर गए। उधर भीष्म को बहुत आश्चर्य और प्रसन्नता हुई कि स्वयं ब्रह्मांड के रचयिता उनका वध करने आ रहे हैं। परंतु अर्जुन ने श्री कृष्ण को जैसे तैसे मना लिया और खुद युद्ध के लिए फिर से तैयार हो गए। इसी बीच स्वयं भीष्म अपने रथ से उतरकर श्री कृष्ण की जय जयकार करने लगे और श्री कृष्ण उस समय मुस्कुरा रहे थे। कौरव और पांडवों को कुछ समझ में नहीं आया कि ये सब क्या था, भीष्म क्यों जय जयकार कर रहे थे। उस समय भीष्म ने श्री कृष्ण से कहा कि हे भगवान, आज मेरी प्रतिज्ञा सफल हो गई, मेरा वचन सत्य हो गया और आपने मेरी प्रतिज्ञा को निभाने के लिए खुद की प्रतिज्ञा तक तोड़ डाली। हे भक्तवत्सल भगवान, मैं धन्य हुआ। तब श्री कृष्ण ने हंसते हुए अपने रथ पर अपने स्थान पर जा रहे थे। तब पता लगा कि जिस समय कृष्ण ने युद्ध में अस्त्र नहीं उठाने की प्रतिज्ञा ली थी, उसी समय उत्साह में आकर भीष्म ने भी प्रतिज्ञा की थी कि वे स्वयं कृष्ण की प्रतिज्ञा तुड़वाएंगे और श्री कृष्ण ने उनकी प्रतिज्ञा का आदर करते हुए खुद अपनी प्रतिज्ञा तोड़ दी थी। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। भक्तवत्सल भगवान ऐसे ही होते हैं। उन्होंने अपनी प्रतिज्ञा को, उन्होंने भक्त की प्रतिज्ञा को पूर्ण करने के लिए अपनी।